हेलो फ्रेंड्स, आज की इस चर्चा के अंदर हम सबसे पहले चर्चा करेंगे अदानी ग्रुप ने जो बाजारों के अंदर जो चर्चा है कि भाई छक्का मार दिया है। यानी कि छक्का मारने का मतलब आप समझ रहे हैं कि भाई ऐसा शॉट खेला है कि भाई जो बाजार के अंदर कमजोरी बनी हुई थी क्या उसको दूर कर पाएगा, इस बात की जो है दस्तक जो है अभी एसजीएक्स निफ्टी ने तो दे दी है। एसजीएक्स निफ्टी तकरीबन 100 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है। और ये खबर जब आज आई तो इस खबर से पहले डेटा आए थे एफ I I's के बाइंग के डेटा, और एफ I I's के जब बाइंग के डेटा आए तो सुगबुगाहट हो गई कि भाई एफ I I's ने इतनी बड़ी बाइंग कर कहाँ ली। तो एफ I I's है G Q G partners emerging market equity funds, यानी कि गोल्डमैन सैक के साथ मिलते हुए जी क्यू जी जो है ग्रुप जो है उसके जो प्रमोटर हैं, हम ये कह सकते हैं जो पार्टनर्स हैं, जिसके फंड मैनेजर है या चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर हैं, वो भी इंडियन ओरिजिन के ही राजीव जैन है। और उनका जो पर्पज़ होता है वो पाँच साल या उससे ज़्यादा की निवेश के लिए होता है। और उनका ये मानना है कि हम एक अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम में। तो ये एक जो असेट्स मैनेजमेंट कंपनी जो है और इसने पैसे डाले हैं, कंपनी कितने पैसे डाले हैं वो हम चर्चा करेंगे। तो देखिएगा, सबसे पहले टोटल अमाउंट को देख लीजिए क्या अमाउंट है। अमाउंट है पंद्रह हज़ार चार सौ छियालीस करोड़ रुपए, fifteen thousand four four six crore rupees. Open market से जो है ये ट्रांजेक्शन हुई है। तीन सॉरी चार कंपनीज के अंदर हुई है, अदानी एंटरप्राइज, अदानी पोर्ट और एस सी जेड वो एक ही कंपनी है, Adani green and Adani transmission. और ये ब्लॉक डील की डेटा से जो है ये पैसा इन्होंने लिया है। बेचा किसने है? बेचा कंपनी के promoter S B Adani family trust, यानी कि अदानी के घर से ये शेयर्स अब इन प्राइवेट इक्विटी प्लेयर्स के पास चले गए हैं एक तरीके से, हालांकि एसेट्स मैनेजमेंट कंपनी है। अब ये जो शेयर्स हैं वो किस भाव पर गए हैं, तो अब देखिएगा, अगर हम सबसे पहले देखें कि किस भाव पे गए हैं तो अदानी इंटरप्राइज का शेयर जो है 668 करोड़ के, 668 रुपीज़ के ऊपर डील हुई है। और यहाँ पर जो डील हुई है वो अदानी ट्रांसमिशन में जो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं, जो सब तीनों जो क्योंकि एक ही ग्रुप के अलग अलग ट्रस्ट हैं, मतलब अलग अलग फंड्स हैं, उसमें पैसा गया है। तो ये जो शेयर्स हैं ये 668 के भाव से जो शेयर्स गए हैं, दो करोड़ चौरासी लाख शेयर्स जो हैं इस कैटेगरी के अंदर दिए गए हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो S B Adani family trust ने अदानी ग्रीन में 504 के भाव से शेयर दिए हैं और अदानी पोर्ट्स और एस सी जेड में 596 के हिसाब से शेयर्स गए हैं। और इसके अलावा जो है यहाँ पर जो डील करी है, फिर जो अदानी ट्रांसमिशन में 668 के हिसाब से, और जो मेन फ्लैगशिप कंपनी है उसकी बात करें अदानी इंटरप्राइजेस की, तो चौदह सौ आठ रुपये के भाव से शेयर्स दिए गए हैं। तो ये जो शेयर्स के भाव हैं चौदह सौ आठ रुपये में भी डील हुई है, चौदह सौ दस रुपये में भी हुई है। इसके अलावा अदानी ग्रीन एनर्जी जो है पाँच सौ चार रुपये के हिसाब से जो है ये डील हुई है। तो अगर हम अभी इनके प्राइस की बात करें कि भाई किन प्राइस पर ये शेयर ट्रेड कर रहे हैं, तो सबसे पहले अगर हम देखने चाहें तो हमें सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा अदानी इंटरप्राइजेस की तरफ, यानी कि अदानी इंटरप्राइजेस का भाव क्या है, क्योंकि जो सारा जो लेना देना है वो इसी कंपनी की वजह से, आपको पता है कि सब कुछ मामला इसी कंपनी की वजह से हुआ है। और एफपीओ के माध्यम से पैसा रेज नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे अच्छा पैसा जो है रेज कर लिया। देखिएगा जब इस तरीके की डील्स होती हैं तो हम ये कह सकते हैं कि गोल्डमैन सैक और ये जी क्यू जी जो है कुल मिलाकर एक तरीके से तारणहार के रूप में जो है साबित हुए हैं। और कंपनी को तो देखिएगा यहाँ पर ये जो डील हुई है, इसमें देखिए कि जब इस तरीके की डील्स होती हैं तो ये जो डील्स होती हैं, ध्यान रखिएगा, ये डील्स जब भी होती हैं तो एक फेयर प्राइस के ऊपर तो होती हैं, लेकिन लेटर डेट के ऊपर यानी कि कुछ समय के बाद कुछ एडजस्टमेंट ओपन मार्केट के बाहर भी हो सकती है। यानी कि यहाँ पे प्राइस को स्टेबल करने के लिए भी जो है कभी-कभी ऐसी डील जो है पास्ट में देखने के लिए मिलती है कि जो है बचाना उस कंपनी को या उस शेयर्स को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तब तब जो है कंपनी डील करती है कि भाई चलिए बाद में सेटल करेंगे। तो देखिएगा सबसे खास बात क्या हुई इस पूरी डील में, जब एक महीने पहले भी हम चर्चा कर रहे थे तब यही बात कर रहे थे कि डेट रेज करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। देखिएगा अदानी ग्रुप जो है, अगर हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने से पहले मैं आपके साथ चर्चा करता था और आप कभी-कभी मजाक में भी लेते थे, मैं कहता हूँ जैसे हम लोग घर का सामान जो है ग्रोसरी खरीदने जाते हैं या सब्जी खरीदने जाते हैं, उस तरीके से अदानी ग्रुप जो है कंपनियां खरीदता है। तो रीज़न ये था, पीछे से फंडिंग मिलती थी बैंकों के थ्रू थ्रू भी, बाहर से भी, और शेयर्स के प्राइस ऊपर होते थे तो उसकी मार्केट कैप के हिसाब से पैसा रेज करना बड़ा आसान होता था। तो डेट अब इतना आसान था नहीं लेना, और ये मैंने आपको बताया था तकरीबन एक महीने पहले कि डेट को रेज करना बस इम्पॉसिबल के अराउंड जैसा ही है। तो यहाँ पर प्राइस को स्टेबल करने के लिए जो है इस तरीके की डील जो है की गई। लेकिन जब आप अदानी अगर एंटरप्राइजेस की बात करें तो जो अदानी एंटरप्राइज का शेयर का भाव है वो आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो आज क्लोज हुआ है वो सोलह सौ सात रुपये में हुआ है, यानी कि जो डील की गई है वो नीचे के प्राइस पे की गई है। अगर हम बात करें अदानी ग्रीन की, तो अदानी ग्रीन का भाव है पाँच सौ पैंतीस रुपये। तो ये बात, इस बात की भी संभावना है कि प्राइस जहां पर डील हुई है उसके आसपास भी जा सकते हैं और उसके नीचे भी जा सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे बात करें कि अदानी ग्रीन का जो भाव है वो पाँच सौ पैंतीस रुपये, मैंने आपके साथ चर्चा की। अगर अदानी एस ई जेड की बात करें, पोर्ट्स और एस ई जेड की, तो अदानी पोर्ट और एस ई जेड का भाव है छः सौ बाईस रुपये।
इसके अलावा अगर हम बात करें जो नेक्स्ट कंपनी है ट्रांसमिशन, तो ट्रांसमिशन का जो भाव है वो सात सौ आठ रुपये। तो अल्टीमेटली जो सारे भाव हैं वो ब्लॉक डील के प्राइस से ऊपर की तरफ है। तो देखिएगा इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट तो है कंपनी के लिए। ये जो पैसा आया है ये कंपनी क्या करेगी, देखिएगा कंपनी के प्रमोटर्स बुलाए हैं, अब तो ये पैसा कंपनी के प्रमोटर के माध्यम से कंपनी में डाला ही जाएगा। तो जो एस बी अदानी फैमिली ट्रस्ट है वहाँ से ये जो पंद्रह हज़ार चार सौ छियालीस करोड़ रुपए है ये क्या काम करने के लिए, देखिए कि कैश फ्लो इतना नहीं है कि डेट को आप बहुत अच्छे से सर्विस कर पाएँ इस समय पर। दूसरी आपकी ऑब्लिगेशन है कि आपकी मार्केट कैप कम हो गई है, तो जो बैंकों की तरफ से जो आपके शेयर्स प्लेस हैं वो उसके लिए फर्दर शेयर्स किया तो आप प्लेस करो या जो है डेट को रीपे करो। तो अल्टीमेटली ये जो पैसा है ये कोई ग्रोथ कैपिटल में यूज़ नहीं होना है, मेरा जो मानना है। ये पैसा कंपनी की जो शेयर बाजार में किरकिरी हुई है उसको स्टेबलाइज करने के लिए होगा। तो ये जो डील हुई है तो देखिएगा इसमें जो प्रमोटर हैं जिनके साथ ये डील हुई है, एसेट्स मैनेजमेंट जो कंपनी है वो भी इंडियन ओरिजिन के ही हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा सुकून है। तो जो बिजनेस लिंक्स हैं वो यहाँ पर रहे हैं। और इसके साथ साथ देखिएगा ये इस बात की भी संभावना रहती है कि कल को एक दूसरा एडवांटेज भी जो है मिल जाए। और दूसरी बात आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आई है और सुप्रीम कोर्ट ने देखिएगा अदानी ग्रुप को एक राहत दे ही कहूँगा मैं, क्योंकि जहाँ पर उंगलियाँ उठती हैं कि भाई प्राइस में जो मूवमेंट हुई उसके लिए छः सदस्यीय एक कमेटी की जो है बना दी जिसको दो महीने में रिपोर्ट देनी है। तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट भी ये चाहती है, जो रेगुलेटर्स हैं वो भी ये चाहते हैं कि एक प्राइस स्टेबलाइजेशन जो है अदानी ग्रुप के शेयर्स में हो, वो इन्वेस्टर्स के भी हक में और कंट्री के हक में भी है। क्योंकि अगर कोई भी बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन डिफ़ॉल्ट कर देगा तो उसमें देखिएगा एम्प्लॉय का लॉस है, गवर्नमेंट को रेवेन्यू का लॉस है, हम यानी कि टैक्सेस नहीं आएंगे, एम्प्लॉयमेंट के साथ जिन प्रोडक्टिव सर्विसेज को बेचते हैं वो सोसाइटी को नहीं मिल पाएंगे। तो अल्टीमेटली जब किसी भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन में इस तरीके की विपदा आती है तो किसी तरीके, चाहे सीधे तरीके से चाहे उल्टे तरीके से, जहाँ पे गवर्नमेंट सीधा भी जो है असर नहीं कर सकती, वहाँ पर भी इस तरीके के ऑर्गेनाइजेशन को बचाने के लिए जो है कोशिशें की जाती हैं। तो वो मोरल ग्राउंड के ऊपर हों। और देखिएगा जैसी उंगलियां उठती हैं कि भाई अदानी ग्रुप के काफ़ी क्लोज है गवर्नमेंट, तो यहाँ पर भी हम ये मानेंगे कि देखिएगा हालांकि अदानी ग्रुप ने अपने आप एफर्ट किए होंगे, लेकिन जो Invest करने वाला है उसको भी ये श्योरिटी रहती है कि हाँ चलो एक डेढ़ साल का समय है, इलेक्शन हो जाएंगे, तो पीछे से जो है गवर्नमेंट बाद में एक या डेढ़ साल बाद तो जो है सपोर्ट कर ही सकती है और अल्टीमेटली बैलेंस शीट को डीलेवरेज किया जाएगा। यानी कि अगर डेट नहीं होता ना बैलेंस शीट में इतना, तो इतनी बुरी हालत नहीं होती। लेकिन अभी भी देखिएगा शेयर प्राइस बेशक से इतने बड़े प्राइवेट इक्विटी ने या असेट्स मैनेजमेंट कंपनी ने शेयर्स लिए हैं, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि शेयर्स अंडर वैल्यूड है और शेयर्स अभी भी ओवर वैल्यूड है। और जिन प्राइस पे लिया है तो देखिएगा अच्छी बार्गेन हंटिंग की गई है और जी क्यू जी के द्वारा जो है एक अच्छी बार्गेन हंटिंग के माध्यम से ये शेयर्स लिए गए हैं। तो ये एक न्यूज़ अपडेट है। तो इसका जो असर है बाजार में कुछ समय के लिए पॉजिटिव हो सकता है, लेकिन शेयर्स के प्राइस देखिएगा जो भी बाजार में और जो डील प्राइस जो है वो नीचे की तरफ है, तो बाजार शायद इतना पॉजिटिव ना ले। बट ये पक्का है कि अब जो बड़ी वॉलेटिलिटी थी अदानी ग्रुप के शेयर्स में, वो जो 20-20% एक दिन में गिरना, 20-20% एक दिन में चलना और लगातार सर्किट लगना, वो शायद अब रुकता हुआ नजर आएगा। बेशक से ये शेयर्स के प्राइस धीरे धीरे करके नीचे आ जाए, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है कि अभी वैल्यूएशंस बड़ी रीजनेबल है, वैल्यूएशंस अभी भी जो है महंगी है, इसमें को-, कोई डाउट नहीं है। लेकिन जो लोग अभी आपकी हेल्प कर रहे हैं, आपके लिए तारणहार हुए, तो आप देखिएगा इनके साथ जो है एक लेटर डेट एडजस्टमेंट की कोई डील जो है हो सकती है कि हो कि भाई ठीक है आज आप हमें बचा लो, बाद में हम आपको किसी न किसी तरीके से दूसरे एडवांटेज दे देंगे। तो गिव एंड टेक होता है, लेकिन यहाँ पर ये पक्का है कि कंट्री के लिए भी, अदानी ग्रुप के लिए भी, एम्प्लॉयमेंट के एंगल से अगर हम देखें, सोसाइटी को प्रोडक्ट के एंगल से देखें, गवर्नमेंट के रेवेन्यूज़ के एंगल से देखें, और देखिए अगर ये पूरा सिस्टम कोलैप्स होता तो बैंकों के लिए, स्पेशली स्टेट बैंक और एक्सिस बैंक, इन दोनों के लिए थोड़ा सा राहत बनती हुई आएगी। और भी जो बैंक हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा या जो बाकी बैंकों से एक्सपोजर्स जहाँ पर भी हैं, इसके अलावा इंडसइंड बैंक का भी एक्सपोजर है, वहाँ पर भी थोड़ी सी राहत आपको देखने के लिए मिलेगी। एल आई सी के लिए थोड़ी सी राहत होगी, बट ये बैंकों के लिए शायद थोड़ा सा ज़्यादा सही है क्योंकि डिफ़ॉल्ट रिस्क घट गया। तो जो डिफ़ॉल्ट रिस्क घटेगा तो बैंकों के लिए थोड़ा सा कंफर्टेबल होगा। लेकिन बहुत सारे लोग मानते हैं कि यार बैंक इसलिए गिरे कि खाली अदानी एपिसोड की वजह से। मेरा ऐसा मानना नहीं है, मुझे ऐसा लगता है कि जो डिफ़ॉल्ट्स हैं वो ऑटो लोन्स में भी आएंगे जिस तरीके से, या जो S M E, M S M E जो सेक्टर्स है वहाँ पर भी थोड़ी सी मंदी है। इसके अलावा जो लोन ग्रोथ है वो भी नीचे की तरफ है, डिमांड कम है, और इन्फ्लेशन अगर यूएस में यूरोप में बढ़ रही है अभी, तो अभी आरबीआई के पास इतना मुझे नहीं लगता कि दम है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट काट दे। तो मुझे लगता है कि अगली पॉलिसी में भी आपको 25 बेसिस पॉइंट का रेट बढ़ता हुआ नजर आएगा। तो अल्टीमेटली हम इंटरनेशनली यूएस के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसके साथ हमारा लेना देना है, क्योंकि अगर वहाँ पर अगर हमने उनसे बहुत ज़्यादा रेट कर दिया तो बॉन्ड मार्केट हमारी कोलैप्स कर जाएगी, तो और यहाँ पर जो डेट है वो रेज कर पाना सरकारों के लिए भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो कुल मिलाकर ये खबर एक पॉजिटिव है, लेकिन इसका इम्पैक्ट जो है हम ये नहीं देख रहे कि कोई ब-, बहुत दूरगामी है, अ, लेकिन ये है कि अब जो वोलेटिलिटी थी वो शायद उतनी नहीं होगी जितना हम, अ, और आप लोग आजकल देख रहे थे। अभी भी देखिएगा मेरी कोई होल्डिंग नहीं है इ-, इस ग्रुप के अंदर, और मुझे अभी भी देखिएगा शेयर्स ओवर प्राइस लगते हैं।
और आपकी क्या राय है इसके बारे में ज़रूर से ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स से बताइएगा। और ये एक अच्छी पॉजिटिव डेवलपमेंट हुई है। और देखिएगा गवर्नमेंट भी चाह रही है, कोर्ट्स भी चाह रहे हैं कि भाई कंट्री के बेनिफिट के लिए स्टेबलाइज किया जाए। बेशक से ये पर्सनल मैटर है, प्राइवेट मैटर है, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि सभी रेगुलेटर्स की भी जो है ड्यूटी बनती है तो वो स्टेबलाइज करें। और कुछ ऐसा करने की कोशिश है अदानी ग्रुप के द्वारा भी कि वो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया कि कमेटी बनेगी, तो अदानी ग्रुप को तो देखिए राहत मिलनी थी, क्योंकि एक तरीके से आपको फॉर्मली या हम कह सकते हैं ऑफिशियली जो है एक राहत जो है अदानी ग्रुप को मिल रही है। तो दोनों खबरें आज अदानी ग्रुप के लिए पॉजिटिव हैं, मुझे ऐसा लगता है। देखते हैं कल बाजार में किस तरीके से रिएक्ट होता है। हालांकि बात ध्यान रखिएगा जो ब्लॉक डील के प्राइस हैं वो नीचे की तरफ है और शेयर प्राइस जहां पर अभी ट्रेड कर रहे हैं वो तकरीबन पाँच छः परसेंट के आसपास ऊपर ही ट्रेड कर रहे हैं बाजार में। तो देखते हैं कि इसको किस तरीके से बाजार लेता है, बट ओवरऑल बाजार के लिए पॉजिटिव है। लेकिन इंटरनेशनल बाजारों में जिस तरीके की उठापटक है वो देखिएगा कंटिन्यू रहेगी। तो ऐसा नहीं है कि आपको ओवरनाइट जो है एक बहुत बड़ा जंप जो है मिलेगा, बट हाँ एक पॉजिटिव तो है। लेकिन बाजार के जब क्लोज होंगे तो कल देखेंगे कि किस तरीके की क्लोजिंग होती है। आगे देखिएगा मार्केट एनालिसिस वीडियो में मैं बाकी चर्चा आपके साथ करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.